पिछले कक्षा में आठवी कक्षा का पिछले कक्षा में क्या निराश्या हो आजया क्या निराज हो आजाए पार्ट सवाप्त किये थे और साथ में इस पार्ट के पीछे के प्रश्णों तर और व्याकरन भाग या पूरा देखे थे तो पिछले कक्षा में वह पार्ट पूरा सवाप्त भी हो गया था आज हम बच्चों आटवी कक्षा के लिए आपको दो किताब है तो पहला वसंत भाग तीन हम इतने तिन तो इस पार्ट में जो सलगास है कि था टैक्रम है उसके बारे में देखे थे और आज हम क्या करेंगे तो आटवीस श्रहक का और एक किताब हिंदी की पूरा का प्ठेपूस्तक है कि तो इस पांट को भी हम इस पांट का पंटे क्रम क्या है वह देखना दूरूरी है तो हिंदी की पूरग्द पंटे पुस्तक है आज से हम क्या करेंगे तो इसकी पंटे क्रम क्या है तो पहला आपका भागत्री का किताब कौन सा है वसंत और यह कौन सा है भारत खोज भारत की खोज मतलब सर्चिंग तो उसमें हमद क्या करेंगे भारत की खोज तो उसके नामे पहला को एक जाय है कौन सा है अहमद नगर का कीला यह तो पहला पाड़ है तब पहला भाग है तो हमें भारत की खोज इस किताब में किताब के विशय के बारे भारत के यह भारत देश एक अखंड या बहुत बड़ा देश है तो इसमें क्या हुए है अलग- अलग क्या है राज्जू छी के सीमा'ों के अनुसार में तो को अलग- अलगर राज्ज है और यह अलग-अलगर राज्जू में क्या है और फृर्फिर क्या किये है जिला के रुक में हम और भाग कर लिए है अब उसमें जिल्ला के अंतरगत क्या आते हैं आप देखते रहते हो और तालुक गाउं इस तरह हम क्या किये है अलग-अलग किये है लेकिन ये पूरा क्या है एक भारत देश क्या है एक अखन्दया पहुर बड़ा देश ये भारत की खोष मतलब इदर क्या हो रहा है भारत की सर्च मतब खोज इसमें किया ये भारत देश में एक-एक विशेश स्तल है और अनेक स्तलों से भारत देश वश्चत भी है और अलग-अलग स्तल से क्या हुआ है भारत देश बना है तो उसमें कुछ स्तलों के बारे में हमें इस किताब में क्या होते हैं जानकारी मिलती है भारत के कुछ स्तलों के बारे इस किताब से हमें जानकारी मिलती है उसमें पहला कंसा है वो अहमद नगर अहमद नगर का कीला कीला मतला कोटे मोलते हैं ना कोटे आमद नगर का कीला इसके बारे में चांकर देने के लिए इधर हम जवहरलाल नहरुजी जवहरलाल नहरुजी क्या करते हैं अपना जीवन जीवन में उन्हों बने सिर्क जवहरलाल नहरु एक ही नहीं भारत को स्वतंत्र दिलाने के लिए पच्चों आप भी जानते हैं अनेक महार पूर्शों नहीं क्या किये हैं अपना प्रान तक भी त्याग दिये उसमें उन्होंने अपना पूरा जीवन एक एक लोग क्या किये हैं और देश के लिए अपना पूरा जीवन उन्होंने क्या किये हैं जेल में ही क्या किये उन्होंने बीते हैं जेल ही उनका जीवन बन वेया है जेल चीक है तो इसे अनेक महान लोगों में लोगों ने क्या कि एक ऊप्रत वहां क्या किये हैं ऊसमें हम जहारला ले लख कर देते हैं तो फूंका भून नाम सकते हैं उन्होंने क्या की है हैं किया बहुत साथा परिश्रम किये हैं तो उसके लिए पारा जिल भी गए ऐसे ओने कर Kकत से हैं अपने जीवन में जो घटना इसे मैं में go जेल में उन्होंने क्या करते हैं तुर इसके अधर करते है इस कि जानकारी देतें किस तरह उधर उद्वाण चला का ओर सामना किसा है है क्या करते हैं कि अब देख रहे हैं किताब ही आप देख देख या किसा है उदर जीवन नंते बारे परिचे आप इस पाठ शुरूरा हुने से पहले हैं इस नहीं जवहालाँ नेहरुजी के परचे भी उन्होंने दिये है अब भी जानते हो और नेहरुजी का आप जन्म दिन भी आप भाटशला में बनाते हो ठीक है उस दिन क्या करते है तुम्हारा ही दिन आचरन करते है आये बच्चे देखेंगे अहमद नगर का कीला क्या कहते है नेहरुजी देखेंगे यहां मेरी नवी जेल यात्रा थी नवी मतलब इससे पहले उन्होंने आट बार क्या हो एथे जेल जाकर आये जेल गये और आगे जाकर उन्होंने क्या कहते है यहां मेरी नवी जेल यात्रा थी हमें यहां आये 20 महिने से भी अधिक समय हो चुकात देखें उन्होंने उदर आकर 20 महिना उन्होंने उदर आके क्या हुआ 20 महिने बीत गई उससे भी ज्यादा अधिक समय कोयात जब हम यहां पहुंचे तो अंदियार्य आकाश में जिल मिलाते दूज के चांद ने हमारा स्वागत किया देखें लोग में क्या करते हैं अंदियार्य मतल्ण क्या हुआ जानते हो डार्क डार्कनेस कत्तलु कि नोने उदर आके बहुत समय बीद गया और वो समय का भी मुनुने इदर है हमें पताते हैं कितने महिने हुए हैं 20 महिने से भी अधिक समय हो चुका था जब हम यहां पहुंचे तो अंधियाने आकाश में जिल मिलांते दूज के चादने दूज मतलव सूरस के किरने आपके ओर बीच में एक पेड़ हो तो पेड़ के डाले क्या करते हैं वहाँ हवा में आते हुए आपको बादाया डालते है वहाँ रहरा कर चमखना उस समय क्या होता है आपको सुरज थीक तरह से नहीं दिखता बीच में होए क्या होता है बादा अपर है जिल्मिलान जिल मिलाना मतलब रररर कर चमकर्ण तूज दूज दूज मतलब चंद्रमास के चंद्रमास के प्रतेक पक्षकी दूज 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 अदियारे आकास में जिल मिलाते दूज के चांद ने हमारा स्वागत किया शुकल पक्ष शुरू हो चुका था तब से हर बार जब नया चान होता है तो जैसे मुझे याद दिला जाता है कि मेरे कारावास एक महीना अवरे बीथ गया अभने पक्ष के sucker की हो शुकल पक्ष कृष्ण पक्ष चैंगे तो एसे वो क्या होते है पक्ष बदलते हैं तो उसी तरह इधर भी क्या हो गया उन्होंने कहते हैं शुक्ल पक्ष शुरू हो चुका था क्या कहते हैं उन्होंने शुक्ल आकाश में जिल मिलाते दूज के चांद ने हमारा स्वागत किया उतलब उन्होंने जब उदर जेल गए कारावास में गेर उन्होंने तो उस समय क्या वह वह उदर काउंसा उतलब मौसम काउंसा था अंदियारे आकाश में जिल मिलाते दूज के चांद ने हमारा स्वागत किया शुक्लपक्ष शुरू हो चुका था तब से हर बार जब नया चांद उपता है तो जैसे मुझे याद है दिला जाता है कि मेरे कारावास का एक महिना और बीद गया देखने के लिए और समझने के लिए कोई सूचना नहीं हो था वहाँ आके कितने दिन होगे है इसके बार हें लेकिन नेहरुची कहते है कि जब रोज एक नया चांद उबता है अब जांते र öगत हो जब चांदनी के दिन होते है तो उस समय के होटा है आकाश में चंद्रमा उपता है अपनी रोशनी से कि आ करता है जमकता है चीगे तो देखो दो बार हर बार हर बार जब नया चान उगुता है तो जैसे मुझे याद दिला जाता है कि मेरे कारावास का एक महिना अवर बीद गया अब्र में अगिता है चंदर जाहा है तो जैरेनली यावाचा प्रतीसला चंदर तनन बेढकिनींद आकाशे तले गन्कोली सिब्त मैं अथ्मा वड़े वनो, अवागा ओर जैल नले एन अंतर तिर पुड़ता यतरो, ना ओ जैली के बंदो, वंदु तिंगल आयतु, एरडु तिंगल आयतु, इरित्धियन नहीं पुड़ता यतरो वनों समय वन्ना, लेक्त हक्ता यतु दिसे मुझे याद दिला जाता है कि मेरे कारावास का एक महिना अवरे बीद गया, चांद मेरे बंदी जीवन का स्ताई सहचर रहा है साथ चलने वा, साथ रहने वा, स्ताई सहचर मतलब बहुत दिनों तक चलने वा, स्ताई स्ताई सहच्चा बच्दब बहुत दिनाउं तरके चलने वाज़ बहुत दिनाउं तरके चलने वाज़ नेकि जी कहते है कि चान्द मेरे बंदी जीवन का चांद मेरे बंदी जीवन का सताई सहचर है बहुत दिनों तक चलने वाल, 27 अचलने वाल, अब साथी गोलते हैं न, फ्रेंड, उसी तरह, नेकर जी, क्योंकि चंदरमा उसे एक सूचना देता था, क्या, मैं आप इदर जेल में आकर क्या हो या, एक महिना हुआ, दो महिना हुआ, इस तरह उनोंने क्या करते थे, हिसाव करते थे, तो इसलिए नेहरूजी क्या करते एदर, चंदरम उसे मुझे क्या क्या दो, वो मेरा सहचर था, चांद मेरे बंदी जीवन का स्ताई सहचर रहा है, वही मुझे इस बात की याद दिलाता है, की अंदेरे के बाद बुझाला होता है, देख़े, होग और क्योंकि चंद्रमा क्मो ने इतना महत्व क्यों हो यूई यह दिकी ? हम प्लतों प्लतों बहुत हैं ।uç और मुंदरे के बाद पूरोफ होता है । मतलब है कि अगरी कि इन जीवन में वैंतलों में हैms 200 वा पता रहते हैं अंदेर को देखकर मतलब कस्टों को जीवन में कस्ट को देखकर हम पीछे भादना नहीं चाहिए तो अब कस्ट है हो तो हमें उसे सामना किये तो आगे जाके हमें क्या मिलता है उज्ञाला मतलब रोश्णी उज्ञाला अवश्य रहता है अब हमें बहुत कस्ट होतो हमें भगवान इतना कस्ट क्यूं दे रहा है तो कस्ट बोने के बाद हमें शायद जीवन में बहुत खुशी होगा अंदेरा है अब कस्ट अंदेरा जैसे कस्ट है इसके बाद खुशी की तरह उज्ञाला हमारे में दे रहा थे यहां संदेश कौन समझ रहें थे नहरुजु जभारला नहरुजी अपनी जीवन में यहां संदेश हमेश होते पालते अंदेरें के बाद उजाला होता है, यहां तक बच्चों, नेहरेंच क्या कहते हैं अपना अहमध नगर का कीला, उस जेल में उन्होंने जिस तरह जीवन बिताए島 अधर कुस्टों को सामना किये। उसके बारे में हमारे साथ और क्या कर रहे हैं बांट ले रहे हैं और उस स्टल का महतूबी आहमाद नगार का कीवा क्या है तो उसका महतूबी और उसका परिचेइग भी हमें उन्होंने दीने केलिए इधर खुशिश कर रहे है तो आगे का विशय भी है तो आगे का विशय हम आगले कुछशे में देखेंगे बच्छों अणिवां धन्यावार